सुप्रभात, स्वागत है आपका एडिट प्लेटर में। Bihar से जुड़ी कुछ चुनिंदा खबरों पर समीक्षात्मक चर्चा के लिए आज फिर हाजिर हूँ मैं Manikant Thakur. मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और आरजेडी अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ने केंद्रीय बजट में Bihar की घोर उपेक्षा के जो आरोप लगाए थे, कल के अखबारों में उसी की प्रमुखता थी। लेकिन आज उन आरोपों के प्रतिवाद में बीजेपी नेताओं और रेल महकमे के प्रवक्ता के बयान प्रायः सभी अखबारों की सुर्खियाँ बने हैं। पूर्व मध्य रेल के महाप्रबंधक ने बाजाप्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाकर बताया है कि इस बार केंद्रीय बजट में आगामी वित्तीय वर्ष के लिए Bihar को तीन हजार छह सौ छियानवे करोड़ रुपए का आवंटन मिला है और यह बजट आवंटन पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में 525 करोड़ रुपए अधिक है। इसलिए Bihar की लंबित रेल परियोजनाओं की उपेक्षा के आरोप सही नहीं हैं। उधर सुशील कुमार मोदी समेत राज्य के सभी प्रमुख बीजेपी नेताओं ने लालू प्रसाद और नीतीश कुमार की बजट संबंधी प्रतिक्रियाओं को बरगलाने वाली गलत बयानी कहा है। बीजेपी नेताओं ने पूछा है कि क्या केंद्रीय बजट में राज्यों के लिए अलग से घोषणाएँ होती हैं। इनके मुताबिक ग्रामीण क्षेत्र और कृषि क्षेत्र से संबंधित जो भी घोषणाएँ की गई हैं, उनका लाभ Bihar जैसे राज्यों को ज्यादा मिलेगा। आप समझ ही रहे होंगे कि राजनीतिक कारणों से पक्ष या प्रतिपक्ष के नेताओं की प्रतिक्रियाएँ आपस में कभी मेल नहीं खाती। लेकिन अगर इन्हें छोड़ भी दें तो केंद्रीय बजट में किसी राज्य की अनदेखी और किसी के लिए पक्षपात से इनकार भी नहीं किया जा सकता। ऐसी बेइंसाफी होती रही है और नेताओं को छोड़िए आम जनता भी ये सब समझती है। अब दूसरी खबर का रुख करते हैं। दैनिक हिंदुस्तान में आज पहली बड़ी खबर ये छपी है कि पटना जिले के 1190 निजी स्कूल बंद कर दिए जाएँगे। राज्य सरकार के शिक्षा विभाग का कहना है कि आरटीई एक्ट यानी शिक्षा का अधिकार कानून के मानकों पर ये सभी निजी स्कूल खरा नहीं उतरे हैं, इसलिए उन्हें बंद करने संबंधी नोटिस भेजने की तैयारी चल रही है। ऐसे स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों को पड़ोस के किसी स्कूल में समंजित यानी एडजस्ट किया जाएगा। लेकिन शिक्षा विभाग के इन अधिकारियों से पूछा जाना चाहिए कि आरटीई कानून बने छह सात साल हो गए, इतनी देर से इनकी नींद क्यों खुली? दूसरी बात ये कि निजी स्कूलों से ज्यादा बदतर हालत में पहुँचे सरकारी स्कूलों की दशा सुधारने में राज्य सरकार का शिक्षा महकमा विफल क्यों है? अगर सरकारी स्कूल अच्छे हो जाएँ तो निजी स्कूलों की दुकानें अपने आप बंद हो जाएँगी।
खैर, अब एक अन्य समाचार पर गौर कर लें। रेल संबंधी बजट प्रस्ताव से जुड़ी एक खबर ये है कि Bihar के तीन रेलवे स्टेशनों यानी मुजफ्फरपुर, बक्सर और पटना साहिब के मौजूदा रेलवे स्टेशनों को विकसित करके उन्हें विश्व स्तरीय यानी वर्ल्ड क्लास बनाने की मंजूरी मिल गई है। पूर्व मध्य रेल के महाप्रबंधक ने इसकी जानकारी देते हुए कहा है कि इन तीनों जगहों पर रेलवे की जमीन उन चुनी हुई एजेंसियों को उपलब्ध कराई जाएगी जो संबंधित रेलवे स्टेशनों को विकसित करके उन्हें विश्व स्तरीय बनाने के लिए आगे आएँगे। यहाँ मुझे याद आ रही है पिछले कई वर्षों से की जा रही वह घोषणा जिसमें पटना जंक्शन को वर्ल्ड क्लास बनाने का आश्वासन शामिल था। सबसे ज्यादा रेल मंत्री Bihar के हुए हैं और जब नीतीश कुमार और लालू यादव रेल मंत्री थे तब पटना जंक्शन के उद्धार का ऐलान बार-बार होता था। लेकिन कोई भी जाकर देख सकता है कि आज क्या हालत है इस रेलवे स्टेशन की। बस पैबंद की तरह कुछ नए निर्माण चिपका दिए गए हैं। तो हवाई और जमीनी घोषणाओं पर फिर बातें होंगी। आज दीजिए मुझे अनुमति और एडिट प्लेटर की प्रस्तुतियों पर अपनी राय भी जरूर देते रहिए। नमस्कार।